नमस्कार प्यारे बच्चों, आज का हमारा जो पाठ है गुरु महात्म्य प्रथमा भाग। तो पाठ शुरू करते हैं। तो सह गुरु घनम अरण्यम प्रविशन सूर्यतपः तीक्ष्ण आसीत्, भूमि शिलाखंडादय च अतिउष्णता गताः आसन्, सस्य वृक्षादय दग्धा प्रायः सर्वत्र मौनं क्रोशमिति दूरेऽपि मानव संचार न दृश्यते, जीव संचार नास्ति। लेखक की माता उस लेखक को अपने गुरु के बारे में बता रही है कि गुरु जो है घने जंगल में प्रवेश करके, जहाँ सूर्य की गर्मी अधिक थी, सभी जो शिलाखंड इत्यादि थे वो बहुत तप रहे थे और कोई भी मानव संचार कहीं भी आना जाना किसी का भी नहीं था। अनंतरम किम जाता अम्ब पृष्ठा मया। लेखक पूछता है कि माता उसके बाद क्या हुआ? तो गुरु अग्रे चलति स्म गंभीर चिंतने मग्न आसीत्। सः तस्य शिष्य नितरां पिपाशार्दितः जलम अपृच्छत। गुरु आगे चले थे, उनका शिष्य पीछे चल रहा था, तो शिष्य को प्यास लगी। तस्मिन् स्थले कुतः वा जलं प्रापेत अतः गुरु अवदत वत्सः। तो वह गुरु से पूछता है कि गुरु जी यहाँ पर हमें पानी कहाँ मिलेगा? तो गुरु बोलते हैं कि मैं अभी निरीक्षण करके बताता हूँ। तो किंचित समायांतरे वयम कश्चन ग्राम प्राप्नुयाम, कि अभी हम थोड़ी दूर में किसी गांव में कंचन नाम, नाम के गांव में पहुंच जाएंगे, वहाँ हमें तथा यथेष्टम जलम पातुम अर्हतवान, वहाँ हमें अधिक मात्रा में जल मिल जाएगा। परम शिष्य किमपि श्रोतुम सिद्धम नासीत्, परंतु शिष्य से सहन नहीं हो रहा था। ततम असहनीय पिपासा बाधते स्म। गुरु पुनः सावधान अवदत् अत्रं तु जलं न लभ्यते, भगवती विश्वस्य तिष्ठतु तावत्। गुरु ने उसको समझाया कि यहाँ पर जल नहीं मिलेगा, हम आगे चलकर जल पियेंगे, और परंतु शिष्य के समझ में नहीं आ रहा था। तो गुरु ने कहा कि आप भगवान पर विश्वास रखो, आगे हमें जल मिल जाएगा। शिष्य तत्रैव उपाविशता अग्रे चलेन निराकृतं तेन शिष्यस्य एतद् दुराग्रह स्वभावं दृष्ट्वा गुरु हासम् आगतः स तत्रैव ध्यानमग्नः जातः। यथा स नेत्रम् उन्मीलितवान् तथा पुरतः खिद्यमानं शिष्य दृष्ट। तो उसके बाद क्या हुआ, अब शिष्य से रहा नहीं जाएगा, गुरु ने कहा आगे चलो, तो शिष्य दुराग्रह दुराग्रह कर कर वहीं पर बैठ गया। तभी गुरु भी को भी हंसी आई और वो भी वहाँ पर आंख बंद कर कर बैठ गए, परंतु शिष्य जो है इस बात से भी चिढ़ गया। गुरु हसन अवदत् एतस्य शिखरस्य उपरि कच काचन कुटी अस्ति, तत्र कश्चित् यवन सन्यासी निवसति, तत्र गत्वा श्रावन्तुं जलं प्रा प्रार्थयतु, तस्मिन् प्रदेशे तस्य एव कोपे जलं भवति। अब गुरु ने आँख खोली और शिष्य को बताया कि इस शिखर के जो हम जिस पहाड़ के नीचे बैठे थे उस पहाड़ के ऊपर चोटी पर उन्होंने बताया कि कोई सन्यासी रहता है, तुम वहाँ पर जाओ और उनसे प्रार्थना करके जल पी लो। अनन्तरं किं जातम् अम्ब शिष्येन पातुं जलं प्राप्तम् उत न ज्ञातुम् उत्सुका अहम उस सकुतूहलम् अपृच्छत्। लेखक बताता है कि मैंने अपनी माता से पूछा कि क्या उस बार सन्यासी को जल मिला?
जलस्य नाम स्वर्णमन्त्रम् एव शिष्य शिखरस्य आरोहणम् आरब्धवान्। मध्याह्न समये तस्मिन् महति आतपे निरतरां पिपासा पीडिता सा महता कष्टेन शिखरम् आरुह्य तां कुटुं प्राप्य यवन सन्यासिन नमस्कृत्य जलं प्रार्थितवान्। यवन सन्यासिन कोपम अदृश्यत। अब जल का नाम सुनते उसके अंदर विश्वास हो गया कि मुझे वहाँ पर जल मिल जाएगा। तो वह पहाड़ की चोटी पर चढ़ने लगा। वहाँ जाकर उसने बड़ी धूप हो रही थी और वहाँ जाकर ऊपर यवन सन्यासी को उसने नमस्कार किया और जल की याचना की। तो सन्यासी ने कहा कि जाओ वहाँ पर कुआं है, वहाँ से जल पी लो। यदा शिष्य कूप समीपम अगच्छत् तदा सन्यासिना मनसि कश्चन विचारः आगतः। सः शिष्य पृच्छत्, भो भगवान् कुतः आगतः? शिष्य अवदत्, अहं तु महागुरु सहवर्ती अस्मि। अब अब यवन सन्यासी ने जब उसको कहा कि जाओ कुएं से जल पी लो, तो उसके दिमाग में एक बात आई कि क्यों ना मैं पूछूं कि ये कहाँ से आया है। तो वो उससे पूछ लेता है शिष्य से कि तुम कहाँ से आए हो? तो वो कहता है कि मैं महागुरु का साथी हूँ या महागुरु का शिष्य हूँ। तो इस बात से वो यवन सन्यासी चिढ़ जाता है। तो गुरु इत्यस्य शब्दस्य स्वर्णस्य शब्दस्य स्वर्णताम एवं सन्यासिन सः क्रुद्ध जाता शिष्येन कोपम आज्ञापितवान् सः निर्मिताम इति, तुम यहाँ से निकल जाओ, तुम्हें जल नहीं मिलेगा। नितराम श्रांतम शिष्य अधा गुरु समीपम आगत्य प्रवृत्तम विवृतवान। अब ये जब उसने सुना कि नीचे चले जाओ मैं तुम्हें जल नहीं दूंगा, तो वो अपने गुरु के पास आ जाता है और सारा विवरण वहाँ का अपने गुरु को बताता है। तो गुरु अवदत भवान पुनः प्रतिगत विनयन अहम अनन अनन्यस्य यवन सन्यासिन सहवर्ती अस्मि। अब गुरु ने इसको फिर दोबारा भेजा कि तुम दोबारा जाओ और बोलना मैं वो महागुरु का शिष्य नहीं हूँ, मैं तो किसी यवन सन्यासी का शिष्य हूँ। शिष्य आत्मनं दुतिस्थितः सपनं पुनः शीघ्रमारूढ़ परम आधुना अपि यवन सन्यासी ने तिरस्कृता। अब शिष्य दोबारा फिर चोटी पे चढ़ गया और यवन सन्यासी ने फिर उसको डांट फटकार कर भगा दिया। इदानीं तु शिष्यस्य इति परम शोचने जाता, तस्य जीवनेच्छा एव लुप्ता जाता। सः गुरु तस्य पूर्णकथाम् अशृणोत्। देवेच्छानुसारेण भवतु उक्त्वा शिष्य पुनः यवन सन्यासिनः समीपं गन्तुम् अधिष्ठितवान्। तृतीयवारं शिखरम् आरूढः शिष्येण यवन सन्यासिनः पादौ कृत्वा काश्चन जलबिन्दून् प्रार्थयेत्। अब जो है उसने फिर दोबारा से गुरु ने उसको दोबारा भेजा, तीसरी बार भेजा और उसने तीसरी बार भी तीसरी बार भी उसको कहा, तीसरी बार उसने उसको कहा कि अगर तुम्हारे गुरु इतने बलशाली हैं और इतने बड़े ज्ञानवान हैं तो तुम्हें जल नीचे क्यों नहीं पिला देते, तुम बार बार ऊपर क्यों आ रहे हो, तुम अपने गुरु से जल मांगो। अब वो वहाँ से चल दिया।
अब शिष्य शिखरात अवतीर्य गुरु पदतले श्रांत्या गुरु प्रीत्या संस्पृश्य अवदत। अब वो गुरु के पैरों में आकर पड़ गया कि मुझे वहाँ पर जल नहीं मिला। तो गुरु ने उसको बोला कि पुरतः विद्यमान ऐसा शिलाखंड अपश्यात। अब उन्होंने कहा कि तुम्हारे सामने जो शिलाखंड है इसको हटाइए। अब शिष्य तथैव करो, शिष्य ने ऐसे ही किया। ओहो तत्र दृष्ट्वा जलोदगमः निमेषाश्रयन्ते परितः सर्वतः जल समृद्धि। उसने देखा कि शिला के पत्थर के नीचे जल ही जल भरा पड़ा है, और जैसे उन्होंने शिला का पत्थर हटाया और वहाँ पर गुरु की कृपा से जल ही जल बहने लगा। अनंतरे यवन संन्यासी जलं प्रातुम इच्छन् स्वस्य कूपस्य समीपं गच्छत्, परं तदीयं कूपं शुष्क जाता आसीत्। सः अधः पश्यत् जलप्रभा दृष्टा तत्र वृक्षस्य अधः उपविष्टौ गुरु शिष्यौ तेन दृष्टौ। अब अनंतर उसके बाद में यवन संन्यासी जलम पातुम इच्छा, अब जब सन्यासी को भी जल पीने की इच्छा हुई, जो सन्यासी पहाड़ पर रह रहा था वो अपने कुएं के पास में पानी पीने गया, तब देखता है कि कुएं का पानी तो सब सूख गया। तब वो चोटी से नीचे जाकर देखता है कि वहाँ तो वो जल जितना भी सारा जल था वो नीचे पहुंच गया और वहाँ गुरु शिष्य बैठे पानी पी रहे हैं। अतंत्र यवन संन्यासी ने जलम पातुम अच्छा सह महता कोपेन स्वस्य पुरता विद्यमान स्थोपलम बलेन नुत्वान। वो वहाँ से एक बड़ा पत्थर पहाड़ से रुड़का देता है। तब तक अधा रसा रभसेन पतंतम स्थूलोपलम दृष्ट्वा शिष्य भयेन विहलम जाता। शिष्य जब वो पत्थर को आता देखकर डर जाता है तो निवृचलितम गुरुदेवम प्रार्थयन उपविष्टन अपने गुरु से प्रार्थना करता है। यथा स्तोपलम समीपम आगत, जब वो पत्थर समीप में आया तदा सह स्वहस्त प्रसाय करतलेन तस्य चलनम निरुद्धवान। गुरु ने उसको अपनी हथेली से रोक दिया। तदा अद्यापि तस्य स्थूलोपलस्य उपरि गुरु करतलस्य स्पष्टं चित्रं दृश्यते। आज भी उस पत्थर पर गुरु के हाथ के निशान हैं। तस्मिन् स्थले इदानीं गुरु देवालय निर्मितम् अस्ति। और उसी जगह पर जहाँ गुरु ने पत्थर पकड़ा था वहाँ पर एक गुरु का मंदिर बना हुआ है। देवालय परितः नगरम प्रवृद्धम, देवालय के आसपास नगर भी बन गया। और समीपे धूम सटका स्थानम अपि वर्तते, उसके पास में उसके समीप में रेलवे स्टेशन भी है। यस्य नाम प्रसिद्धम अस्ति पवित्र करतलम, उसका नाम स्टेशन का जो नाम है उसका नाम है पवित्र करतलम। पवित्र करतल का मतलब पवित्र हाथ। आशा है कि आपको ये पसंद आया होगा। धन्यवाद।